हालो फ्रेंज वेलकम टू अर्चानल दिप्रशिता शू आज हम बात करने वाले एक साल के बच्चे के डाइट चार्ट के बारे में बिसिकली जब बचा 12 मंस कंप्लीट कर लेता है तो उसका डाइट चार्ट जो है उसका डाइट का जो पैटर्न है वो थोड़ा सा चेंज हो जाता है किस तरीके का फूड हमें एक साल के बच्चे को देना चाहिए क्योंकि अभी तक जो बच्चा ले रहा होता है वो प्यूरी फॉर्म में या मैश्ट फॉर्म में या थोड़ा सा कम स्पैसी फूड बच्चा ले रहा होता है तो जब बच्चा एक साल कंप्लीट कर ल वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करना है शेयर करना है और कॉमेंट करके जरूर बताना है वीडियो आपको कैसा लगा बचियो को हर चीजा चाहिए अपना बॉडी के लिए बचिको प्रूटीन पी चाहिए बचिको कैल्शियुंति वी चाहिए बचिको सारे मिनरल्स चाहिए होते हैं तो ऐसी क्या डाइट हम बच्चे को दें डेली बेसिस पे कि सारा जो nutrition है उसको मिलता रहे तो यही हम बात करेंगे और एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगी कि एक साल तक जब बच्चा होता है मतलब करीब करीब 6 मेने का जब बच्चा होता है तो हम उसे solid start करते हैं मतलब semi solids देना हम उसको start करते हैं और एक साल तक का जब बच्चा होता है तो हम थोड़ा सा उसको कभी मैश्ट फॉर्म में चीजे दे रहे होते हैं कभी प्यूरी फॉर्म में दे रहे होते हैं यह बहुत simple food हम उसको दे रहे होते हैं एक साल के बाद उसकी जरनी थोड़ी से change हो जा उसको जो चूक है वो आप थोड़ा सा अलग से बचे के लिए लगा सकते हो जैसे boil दाल ही आपने और निकाल लिया तो जो आपकी family के लिए दाल बन रहे हो उसमें प्रॉपर तड़का लगा लिया और बच्चे के लिए जिसे आपने हीन जीरे का या थोड़ा कम मिर्च वा लेता है वो सारा खाना खा सकता है जो एक family वैट के खाती है तो सबसे पहले डाइट चार्ट के बारे में बात कर लेते हैं कि क्या-क्या चीज़े कौन-कौन से टाइम पर आपको देनी है उसके बाद मैं बात करूंगी कुछ important tips की तो वह भी आप जरूर सुल लेना क्योंकि वह भी आपको बहुत जयदा help करे का बची के डाइट के बारे में तो सबसे बेले बात करते हैं बची की breakfast की breakfast में आपको बची को क्या देना है जैसे सुबर बचा उड़ता है तो कई बड़िये आप दूथ बच्चे को दे देते हो तो breakfast जब आपको देना है तो breakfast में आप सकते हो अब यह जितने भी चीजे में आपको बता रही हो पूरा जिसे वीक होता है तो उसके अक्वाडिंग लिए आप थोड़ा सा वैराइटी दे सकते हो उसको आप जैसे ओट्स आप दे सकते हो ब्रेक्फास्ट में ओट्स आपने कभी वेजोटेबल्स वाले बना दिए कभी आपने मिठे बना दिए कभी आपने दूत के सात में नहीं तो उसको दे सकते हो तो उस ताइम पर बचे को दूद का रिक्वार्मन नहीं है मौनिंग में और जैसे वेजटेबल ओट्स आप दे रहे हो तो उस टाइम पर बचे को थुद भी भी दे सकते हो तो ओर सो गया ओर से से आप वेजेटेबल ओर दे सकते हो या दूद वाले ओर दे सकते हो फिर ब्रेकफास्ट में दलिये को आपके पास अच्छा है दलिया भी आप वेजेटेबल दलिया दे सकते हो कभी आप मीठा दलिया उसको दे सकते हो कभी आप उसको जव मा आप उसको बना के दे सकते हो, सूजी की इडली आप उसको बना के दे सकते हो, चीला आप कभी-कभी breakfast में दे सकते हो, जैसे सूजी का चीला हो गया, या बेशन का चीला हो गया, तो basically थोड़ा सा light snack आपको रखना है, मतलब थोड़ा light रखना है आप breakfast को, तो इस तरीके का breakfast आप बच्चे को दे सकते हो क्योंकि उसके पास बच्चे को lunch भी करना है तो आटा और चावल में आपको नहीं recommend करूंगे कि वो breakfast time पे आप उसको दो तो breakfast time पे या तो दलिये से बनी कोई चीज या ओट से बनी कोई चीज या पोखा आप उसको दे सकते हो तो इस तरीके का कोई भी breakfast आप बच्चे के लिए दे सकते हो फिर breakfast और lunch में काफी gap हो जाता है जिसे बच्चा 7-8 बजे या 9 बजे उड़ जाता है तो उस टाइम पे आपने उसको breakfast दे दिया फिर lunch हमारा करीब एक डेड़ बचे होता है तो उसके बाद में एक mid snack आप दे सकते हो मतलब breakfast और lunch के बीच में एक snack आप बच्चे को दे सकते हो snack करीब करीब 12 बजे आप 12 से पहले 11-12 बजे तक बच्चे को दे दो या जिस टाइब भी बच्चे ने breakfast किया उसके एक डेड़ घंटे के बाद आप दे सकते हो morning snack के लिए मैं आपको recommend करूँगी कि आप बच्चे को सिरफ fruit दो क्योंकि एक तो fruit जो है वो 12 बजे से पहले ही बच्चे ले ले लें तो वो ज्यादा अच्छा होता है तो पूरी हफते मतलब एक एक fruit करके कोई भी fruit मतलब यह नहीं कि जो बच्चा खाता है आपको सिर्फ वही fruit देते रहना एक fruit आपको ज़रूर देना है variety रखनी है fruit में जैसे कभी अपने apple दे दिया कभी अपने orange दिया कभी अपने papaya दे दिया तो मतलब हर एक variety का क्योंकि हर एक में minerals, vitamins यह सब चीज़े अलगलग होती है तो आपको हर एक fruit बच्चे को देना है और मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि juice बच्चे को नहीं दे कई बरी जो parents है वो juice firm में भी बच्चे को दे देते हैं क्योंकि एक तो बच्चा जल्दी पी ल उसको juice form में convert कर देते हो तो fiber सारा fruit का निकल जाता है और वो सिर्फ liquid form ही रह जाता है और fiber बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है तो अच्छा है कि आप बच्चे को सिर्फ एक fruit दो एक या दो जो भी बच्चा खा सकता है आप mix करकी भी आप दे सकते हो वो आपके लिक्विड फॉर्म में भी convert हो जाएगा बच्चा उसको पी सकता है या स्पून से उसको खा सकता है और fiber भी जो है सारा उसके glass में रहेगा fiber भी उसका नहीं निकलेगा तो बस आप blender चला सकते हो कि वो तो प्यूरी फॉर्म में हो जाए जूस आप कोशिश करो कि उसको मत दो फिर बात करते है लंच की आपने breakfast उसको दे दिया आपने जो snack है वो उसको दे दिया अब नमबर आता है लंच का जैसे एक डेट बज़े दो बज़े जैसे आप लंच करते हो उसनाइं पे आप बच्चे को भी लंच करा सकते हो लंच म कर सकते हो क्योंकि बच्चा जैसे हम खाना खाते हैं थोड़ा मिर्ची वाला या थोड़ा spicy food वो बच्चा नहीं खा सकता तो थोड़ा सा कम spicy food आप उसके लिए ready कर सकते हो अब खानावाई होना चीए बस आप छोग तोड़ा सा अलग लगा सकते हो बच्चे के खाने में आप इतना कर सकते हो जैसे कई बार ही घर में इतना खाना मलना अवलेबल नहीं होता तो आप यह कर सकते हो कि जैसे आपने सुबह उसको रोटी दे दिया है तो रात को आप उसको चावल दो या दुपैर में आपने उसको चावल दे दिया है तो रात को आप उसको रोटी द तो आपको तुम आशा ध्यान रखना है कि जिसे दोपैर में आपने लंच में उसको वेजिटेबल दे दिया है तो रात को उसको दाल दे दो या लंच में आपने उसको दाल दे दिया है तो रात को वो ज़रूर वेजिटेबल ले दहीं की में बात करूंगी दहीं आपको उसक निकाल के अध्या के लिए, घोड़ा सा और नॉमल टेंपरेचर पर आ जयाए तो थोड़ा सा आप बची को दे सकते हो अब धही जमाया एक तो घर कर ही दही होना चाहिए बाहर कर दही नहीं होना चाहिए फिर आपने कल जमाया है तो आज उसको दे सकते हो अब आध यह निया कि 2-3 दिन पुराना दही है और वही आप बच्चे को दिये जा रहे हो तो आपको फ्रेश दही बच्चे को देना है रूम टेंवर बच्चा ही नहीं रातको दही एक से हाना हम लोग लवे अध्ल विजटेबल दाल हो गया मैंध़ थोड़ा स कि अपना डेनर लण्चिकम सि authentically जो भी जिस इसाफ है आपके पास खाना बन रहा उसी साफ से आप थोड़ा सा चेंज कर सकते हो पस वेजेटेबल और दाल ज़रूर बच्चे की डायेट में डेली वेसिस पे जाना चाहिए अब बात करते हैं कि जब बचे ने लंच कर लिया है और फिर जब बचे रात को दिनर करेगा उसके बीच में बहुत लंबा टाइम होता है तो जैसे हमारा टी टाइम होता है उस टाइम पे बचे को भी एक स्नाक आप दे सकते हो टी टाइम पे अब वो क्या दे सकते हो बचे के लिए बाहर का junk food मना होता है कि नहीं देना चाहिए लेकिन बचा रोज, रोटी, चपाती और ओर्स, तलिया ये सब खाके बोर हो जाता है तो ये एक ऐसा snack का time है जो उसका favorite snack आप उसको दे सकते हो कुशिश करो कि खर का बनावा हो, अगर जैसे बचे को कभी आप पास्टा बना के दे सकते हो पास्टा सूजी का बनावा आता है आप वो बचे के ले सकते हो वो अच्छा रहता है बचे के लिए तो आप वो दे सकते हो जब ही कभी आप थोड़ा सा चौमिन फॉर्म में उसको मैं इस तारीके से थोड़ा सा फ्राइट पूद आप उसको दे सकते हो United स्अ श्याश्यार की बाइड थplat 내द देना चाहिए विसे सब्सकेल कि यह क्वैद कर कर दिल में चावर दे दिया है तो रात को रोटी दे दू दिल में सबजी दे दिया है तो रात को दाल दे दो बन्यविन trata दिनर का पैटल लगवख सेम ही होता है बस आप इतना देख लो कि जो बच्छा दिन में खा चुका है रात को थोड़ा सा चींज कर दो और रात को खा रहा है तो थोड़ा सा दिन में चेंज कर दो उसी साफ से लांच डिनर में कोई जादा फर्क नहीं होता लंच और डिनर यही करें कि जो फैमिली के लिए फूड बन रहा है वो यह आप बचे के लिए रेडी कर सकते हो यहां मैं बात करना चाहूंगे थोड़ा से टिप्स की आपके लिए कि क्या के चीजों को थ्यान रखना चाहिए एक तो एक साल के बाद मैंने आपको बताया कि हर एक चीज चाहे वेच हो पहले तो मैंने नॉन वेच की बात जो है डाइट चार्ट में नहीं करी है तो लंच या डिनर में जहां भी आप सबजी या दाल आड करते हो बहां पे आप अपना नॉन वेच अगर कुछ आप खाते हो मतलब चिकन हो गया या फिश हो गया जो भी आप आप फिश को गया थाद लेच में लेते हो तो लंच या डिनर में वह वह भी आप उसको ड़सकते हो बस यह फ़लब सा ध्यान रखो कि This पाइसी नव फिस्नक फिस स्नाक में आप उसको ऑमलेट या ए candeIl सकते करते हो primo उन फोचे पूरिय सब्सक्राना होता है इजो अन इससी इंटोड्यूस कर रहे हो तो three days rule आपको पता ही होगा six months के बाद जब आप solid start करते हो तो ऐसे guideline है कि जो भी चीज आप उसको दे रहे हो खाने के लिए तीन नीन तक आप थोड़ा सा observation में रखें बचे को अदब आप थोड़ा सा देखते रहे हैं कि जो भी नया चीज आपने द जाता है तो सेम एक साल के बाद है जैसे आप उसको कोई नई चीज इंटोड्यूस कर रहे हो मतलब 6 मेरे से 12 मेरे तक बच्चा जो ले रहा था वो तो खाई रहा था उसको सूट हो जाता है बट एक साल के बाद जो भी आप नई चीज उसको दे रहे हो वो थोड़ा सा three days rule यहां पे भी फॉलोग करना कि जब भी आपने कोई नया आइटम दिया है तो आप देख लो कि बच्चे को उसको प्रॉब्लम तो नहीं हो रही बच्चे को से कोई अलर्जी तो नहीं हो रही जैसे आप नॉन विज उसकी डाइट में आड़ करोगे आप शहद उसकी क्योंटिटी जब थोड़ी से कम कर दो मालब सुबा जैसे ब्रेक्फास में अपने थोड़ा सा दूद का कुछ बना के दे दिया या दूद एक लास आपने दे दिया रात को सोदे नाइम बच्चे को दूद दे दिया उसके बीच में आप पूरे दिन में क्या कर सकते हो बच्चा दूद ही जादा पीता रहेगा तो फिर खाना अच्छे से एंजोई नहीं कर पाएगा और खाने को अच्छे से खा भी नहीं पाएगा तो दूद का जो कॉंटिटी है इस टाइम पर थोड़ा कम करते हुए तो उससे बनीवे चीज़े उसको स्नाक लंच या डिनर आब सप दिख सकते हैं फिर यसे मैंने आपको बताया कि ठ्री मिल और टू स्नाक का मैंने आपको डाइप चार्ट बता दिया मतलब लंच हो गया डिनर हो गया ब्रेकवस्टहागया और दो स्नाक की मैं उसको पूरा न्यूट्रिशन मिल रहा है तो ये पांच बार बचे के लिए खाना खाना जरूरी है इसके बीच में आप बचे को कुछ और खाने के लिए मत दे जैसे बचा कभी बूर हो रहा है तो आपने कभी चिप्स पकड़ा दिया कभी आपने उसको पाइक्ड जो थोड़ीoping snack होती है ये चीज आपको वच्चे को नहीं देनी कहीं प्रॉपरर टाइम पर जिसें साब से ठी मील और दोखे को देना है उतना ही sufficient है उसके लाब कुछ और आपको बच्चे को देने के जोड़ात नहीं है क्योंकि उसके बाद जैसे आपने chips देती है बच्चे को उसके बाद आप उसको snack दे रहे हो या lunch या dinner दे रहे हो फिर बच्चा उसको खाई नहीं पाएगा और आपको कहीं नहीं लगेगा कि बच्चा खाना नहीं खा रहा है तो उसको भी थोड़ा सा आपको control करना इस ताइम क्योंकि आपने प्रॉपर तरीकी से उसको खाना खिलाना शुरू किया है आप नहीं नहीं चीज़े उसको इंट्रोड्यूस कर रहे हो अब जैसे सबजी आप उसको प्रॉपर ऐसी दे रहे हो पहले थोड़ी मैच्ट फॉर्म में ले रहा था तो बच्चा जो है इस ताइम लग सकता है उस चीज़को एकसिप्ट करने में तो आप बार बार ट्राइ कर सकते हो बचे को यह ट्राइ देने में आट से दस बार भी आपको लग सकते हैं तो आप कुशिश कर सकते हो कि बच्चा खाना खाले अगर एकदम से ऐसी वेजटेबल नहीं ले रहे तो थोड़ा का इसा कुछ फ्राइड देने की जुरत नहीं है बड़ थोड़ा सा फैटी फूड उसको देना जरूरी है इस टाइम पर बहुत जादा नहीं देना है बड़ जैसे इवनिंग स्नाक का मैंने आपको बताया कि जैसे लंच में आपने कभी पूरी दे दिया तो फिर आपको स् घंच घंग माता है बाल बाल खाने में तोब स्कूर्भी होने उसको घृंट दो ऑपर जाता है अच्छाब एक साल की बाद दूद काफी अच्छी पूंट्टी में पत तो दूद बच्चे को पीना इस ताइम पर कमफर्टेबल है बच्चा इजी ली पी रहा है उसको इस ताइम पर पूरा थ्री मिल्स और दो स्नैक आपको देना जरूरी है अब ऐसा नहीं हो कि आपने सोचा कि लंच नहीं कर रहा है तो आप उसको एक लास दूद दे दिया या दूद को आप अलग रखें खाने को आप अलग रखें यह कभी में नहीं सोचना कि दूद जो है वो खाने का अल्टरनेट हो तो यह था एक साल के बच्चे का पूरा डाइट चार्ट आई हो वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जुरूर करना है आज के लिए इतना ही आगे मिलते हैं नए टॉपिक के साथ तैंक यू सो मच